नमस्कार दोस्तो, मैं राज कुमार ठहनुआ, आज आपको बताऊंगा Top Down Design Techniques के बारे में Basically यह समझ लेजे कि जब आपको कोई problem दी हुई है, आपको उसका solution निकलना है तो आप top से लेके down तक, या कहें problem से लेके solution तक किस तरीके से जाएंगे तो आई जानते हैं, इसे हमें एक flow chart की मदद से समझनी कोई करेंगे तो सबसे पहले जैसे start किया हमने, first of all you have to state the problem which you are trying to solve जो आप problem solve करना चारे हैं, उसे आपको state करना होगा, समझना होगा कि basically उसमें क्या करना है एक बार problem आपको समझ में आई क्या करना है, तो आपको यह पता चल जाएगा, कि उसमें कितने inputs की requirement है और कितने outputs की requirement है, so define the required inputs and outputs जब problem आपकी समझ में आ गई, तो आपको समझ में आ गया, कि इसमें कितने inputs होगे, कितने outputs होगे तो वो आप decide कर लेंगे, उसके बाद आपको algorithm design करनी होगी, algorithm simply step by step solution होता है किसी problem का, तो आपको algorithm design करनी होगी, जो algorithm हो सकता है, बड़ी हो, जो solution है, वो काफी बड़ा हो, तो हम क्या कर सकते हैं, उसे decomposition कर सकते हैं, उसका, उसे decompose कर सकते हैं, चोटे-चोटे टुकडों में है कि उसे अलग-अलग person solve कर सकते हैं, और बाद में फिर हम उसे combine कर लेंगे, तो इस तरीके से उसका decomposition किया जाता है, और फिर जो हमने decomposition किया हो सकता है, वो भी थोड़ा बड़ा पाट हो, उसे further हम decompose कर सकते हैं, इस तरीके से, उसके बाद फिर step by refinement, उसे फिर refine करते जाते ह आप जब कभी कोई program लिखना चाते हैं, तो एक बार में ही अच्छा program नहीं लिख सकते हैं, कि आपने सोचा पहली बार में लिखना शुरू कर यह एकदम फिटा आगया, आपका अच्छा program आगया, वो जरू ही नहीं optimize हो, solution हो सकता है, हो भी जाए, लेकिन optimization के लिए हमें उस steps लिख दिए, कि पहले यह होगा, इसके बाद इस तरीके से यह करेंगे, तो आपने कुछ language में अपनी लिख सकते हैं, और उसे फिर हमने convert किया MATLAB statements में, जैसे MATLAB statement में convert हो जाएगा, तो MATLAB अब उसे run कर सकता है, तो MATLAB में फिर उसे run करके हम test करेंगे, कि जो program run होके आ र solution से end किया, clear, तो algorithm is a step by step procedure of finding the solution of a problem, तो basically यह कह सकते हैं, यह algorithm की definition है, कि यह step by step procedure होता है, for finding the solution of a problem, आपको problem दी हुई है, आप उसका solution find करना चाहरे है, तो algorithm की मदस से आप उसे find कर सकते हैं, तो standard form that we use to describe algorithms are called constructs, तो standard form होती है, जिनकी मदस से हम algorithm को describe करते हैं, that is called constructs, उन्हें ह basically बोलते हैं, तो the constructs used to build algorithms can be described in a special way called pseudocodes, तो जो constructs है basically, जो algorithm को describe करने के लिए उसके जाते हैं, तो उन्हें हम basically represent करते हैं, एक code की मदस से, जिसे हम जानते हैं, pseudocode के नाम से, pseudocode, P code भी करते हैं, तो pseudocode is a hybrid mixture of MATLAB and English, यह basically hybrid mixture होगा, जिसमें MATLAB के भी कुछ command type में हो सकत जो आप, जिससे के आप समझ पाए basically, कि particular step में आपको क्या करना है, बेको जा हम यह कह रहे हैं, कि algorithm step by refinement ही, तो problem का solution है basically, step by solution करना चाहरे हैं, तो आपको समझ में आना चाहिए कि क्या करना है, ठीके ना, तो यहाँ पर English का mixture भी होता है, तो separate line is written for each distinct idea or segment, तो separate line लिखी जाती है, तो इसी के लिए समझ लिजए कि आपको pseudo code लिखना है, तो कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहले आपको problem को समझ ना होगा, जो problem आपको दी हुई है, उसे समझ ना है, तो problem हम समझ चुके हैं कि हमें degree finite से Kelvin में conversion करना है temperature का, ठीक है, तो यहाँ पर कितने number of inputs और outputs की requirement होगी, यह आपको next step समझ ना है, जैसा कि हमने flow chart में देखा था, तो आपको पता है कि हमें एक तो input की requirement होगी, जो कि degree finite में होगा, और फिर हम उसकी मदद से output निकालेंगे, जो कि Kelvin में होगा, और अंदर calculation करेंगे कुछ, तो simple एक input और एक output की यहाँ पर requirement है, यह आपको समझ में आ तो सबसे पहले आप चाहेंगे कि जो input है वो user हमें provide करें, तो इसके लिए जो studio code लखेंगे, तो इस तरीके से हम अपने समझने के लखेंगे, prompt user to enter temperature and degree finite, कि हमें कुछ हैसा यहाँ प्रोविजिन करना होगा, जिससे कि user temperature enter करें, तो यहाँ पर obvious सी बात है, आपको यहाँ पर input box, user को, कि temperature उसे input करना है उसके लिए, read जो हम करेंगे, वो किसी variable में हमने read करना होगा, obviously, तो उसे हमने tf कह दिया, temperature in finite, इसमें हमने इसे read कर लिया, जो user ने value दी, उसे हमने इस variable में read कर लिया, तो basically input variable हो गया, उसके बाद हमने क्या किया, जो temperature in finite जो में मिला है, उसकी मद तो यहां पर साथ में हमने लिख भी दिया temperature in Kelvin, यह साधा जो code है, exactly ऐसे ही MATLAB में हम लिखेंगे, तो run नहीं करेगा, इन्हें हम फिर MATLAB की form में convert करेंगे, यह तो just हम एक mixture लिख रहे है, English का, और MATLAB में भी, जैसे यह particular, इतना portion में लिखोंगा, तो यह run कर जाएगा, ठीक यह हो जाएगा, इसके बाद आपको इसे display करा देना है, that temperature in Kelvin, Kelvin में आप इसे display करा दीजे, clear है, तो इस तरीके से इसका यह pseudo code हो गया, अब आपको जब यह steps लिख लिए हैं, तो इसके बाद आपको इसे MATLAB code में convert करने में में मेरे साब से कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए, तो यह एक छोटा सा example था, आप कोई बड़ी भी problem करेंगे, तो इस तरीके से ही आपको solve करना होगा, पहले उसे एक paper or pen लेके, आपको steps decide करने होगे, क्या होगा, किसके बाद क्या हो, उसके बाद आप उसे MATLAB में implement कर सकते हैं, clear है, तो I think आपको studio code समझ में आया होगा, तो top आपको बाद कर सकते हैं, तो I think you.